Last episode में देखे थे सेयोल और हेलमेट वाला दोनों एक ही है, जिसकी वजह से सेयोल ने असेंबली मैन को किक मारा और बाकी सब लोग शौक रहते हैं। सेयोल किक मार के फिर थप्पड़ मारता और बोलता क्या समझ के रखा है हाँ मर्डरर कहीं का। कैप्टन उसे धक्का दे के हटाता है, फिर वो होश आके सोचता है क्या किया मैंने। फिर देखता है कि हेलमेट वाला खड़े होके ताली मार रहा है और बोलता है कि क्या किक था। सेयोल सॉरी बोल के उसके पीछे भागता है। सारे पुलिस वाले सेयोल को पकड़ने भागते हैं। सेयोल उसे ढूंढता रहता है, वो बाजू से आके बोलता मेरे को ढूंढ रहे? सेयोल उसे चिल्लाता क्या किया तुमने मुझे? वो बोलता अब समझ में आया कौन हूँ मैं। सेयोल उसे जल्दी से हथकड़ी लगाता है। वो बोलता सही है, तुम जैसे लोग को हथकड़ी लगनी ही चाहिए। सेयोल सोचता क्या बोल रहा है। फिर वो अपना हाथ दिखाता है, उसके हाथ में हथकड़ी नहीं होती। सेयोल अपना हाथ देखता है कि उसके हाथ में ही हथकड़ी लगी है। तभी पुलिस लोग आते हैं तो सेयोल भाग जाता है। यहाँ पुलिस स्टेशन में जेसन फ़ोन ट्राई करता रहता है बट लगता नहीं है। सब लोग परेशान रहते हैं। हेगम को किसी का कॉल आता है। वह असेंबली मैन गुस्से में बैठा होता है। फिर कमिश्नर से पूछता है कि सेयोल ऐसा क्यों किया? वो बोलता है मुझे नहीं मालूम, सही में हम लोग सब उसे ढूंढ रहे हैं, जल्दी ही पकड़ लेंगे। असेंबली मैन बोलता है कि ये सब मीडिया में लीक नहीं होना चाहिए, नहीं तो शांत नहीं बैठूंगा। फिर हेगम जाके सियोल से मिलती है और उसकी हथकड़ी खोलती है। सियोल उसे नेकलेस के बारे में बताता है कि यूना को असेंबली मैन ने ही मारा है। हेगन उससे नेकलेस मांगती है। वो बताता रहता है कि मेरे से किसी ने छीन के पानी में गिर गया। उसे सब समझाने की कोशिश करता है कि ये सब हेलमेट वाले ने किया है, बट वो बोलती मजाक चल रहा है क्या, नेकलेस किधर है, अगर नेकलेस नहीं मिला तो तुम्हारा करियर खत्म हो जाएगा, इसलिए वो नेकलेस दे दो मुझे। सेयोल हथकड़ी देख के सोचता है अगर मैं वो हूँ तो, फिर से बोलता है कि जल्दी से गाड़ी निकालो। और वो लोग जाते हैं सेयोल के घर। वहाँ देखते हैं कि पहले से पुलिस उसके घर छानबीन कर रहे हैं। फिर ये लोग छुप जाते हैं। वो लोग जब जाते हैं तो ये लोग घर में जाके टॉर्च जला के ढूंढते रहते हैं। नीचे जाते टाइम इंस्पेक्टर जो देखता है कि घर में से रोशनी आ रही है। यहाँ ये लोग तिजोरी में देखते हैं कि हेलमेट वाले का सामान रहता है। सियोल देख के पूरा शौक हो जाता है। हेगम देख के पूछती है तुम कब से बाइक चलाने लगे? वो पूछता मैं कब से चलाने लगा? हेगम देखती है कि उसकी फोटो रखी होती है। वो बोलती तुम्हारे पास क्या कर रही है ये सब? वो बोलता मेरे पास क्या कर रही है ये सब? तभी पुलिस लोग आ जाते हैं। ये लोग कबर्ड में छुपे रहते हैं। फिर वो लोग देखते हैं कि कोई नहीं है तो चले जाते हैं। फिर सेयोल उसे वो ब्रिज ले जाता है। हेगम पूछती इधर क्या करने आए थे, क्या नेकलेस को फेंकने वाले थे? वो बोलता हाँ मैं फेंकने वाला था, क्योंकि ये मेरा केस नहीं था, मुझे और मुश्किल नहीं करना था। वो बोलती तुम जैसे लोग ऐसे ही कर सकते हो। सेयोल फिर नदी में जाके ढूंढता है बट उसे कुछ भी नहीं मिलता। फिर अपनी मॉम के घर जाके खाता है और बोलता है कि अगर कुछ भी हो आगे तो शौक मत होना। उसकी मॉम पूछती क्यों, क्या हुआ?
वो देखता है कि उसकी मॉम के पास ही नेकलेस है। वो पूछता है कि नेकलेस कहाँ से आया? उसकी मॉम बोलती है दोयल ने दिया, चोरी का है क्या? सेल वो देख के इतना खुश हो जाता है कि अपनी मॉम को हक करता है। फिर जाता है कैप्टन के घर और उनको वो वीडियो क्लिप बताता है। कैप्टन बोलता है दो युगन बोल देगा कि ये वो नहीं है और हम ही फंस जाएंगे। सेवल बोलता है कि दूसरी टीम ये केस पे फोकस कर रही है, अगर हमारी टीम भी करेगी तो कितना अच्छा होगा। फिर कैप्टन कमिश्नर को बताता है और बोलता है कि सेवल को करने देते हैं, अगर वो सही हुआ तो अच्छा ही है और अगर नहीं हुआ तो जिम्मेदार वो होगा, रिजाइन कर देगा। फिर कमिश्नर असेंबली मैन को कॉल करके भी बोलता है कि सीएल को सस्पेंड की है। वो एकदम भड़क जाता है। इंस्पेक्टर दो को बोलता है बस सस्पेंशन दे रहे हो उसे। फिर उसे वो मारता है कि मुझे मर्डरर बोला उसने, तुम्हें गुस्सा नहीं आ रहा है? उसे कैसे मालूम पड़ा ये सब? फिर उसे फिश टैंक में भी डुबाता है। वहाँ सीओल कार का कैमरे के वीडियो निकाल के डॉक्टर को जाता है दिखाने कि देखो ये मैं क्यों करूँगा अपने ही कार पे। डॉक्टर बोलता है मतलब दूसरा भी तुम ही हो, अच्छा ये कैसे? फिर सियोल से पूछता है कि क्या कभी एक्सीडेंट हुआ है या फिर कुछ बुरा हुआ हो तुम्हारे साथ बचपन में? वो बोलता है मैं अपनी ऑटोग्राफी लिखने नहीं आया हूँ, इलाज कर पाओगे कि नहीं वो बताओ। तो फिर डॉक्टर उसे हिप्नोटाइज करके सुलाता है। फिर सियोल कुछ सपना देख के जाग जाता है, देखता है कि डॉक्टर ही सो गया है। उसे उठा के वो पूछता है सपने के बारे में। डॉक्टर बोलता पहले ये बताओ उसका नाम क्या है, नाम होना चाहिए ना उसे बुलाने के लिए, उसको अच्छा लगेगा अगर कुछ नाम से बुलाओगे तो। सेओल बोलता मतलब इंतज़ार करूँ कब वो सामने आएगा और उसे नाम पूछूं। डॉक्टर बोलता पहले तो शांत रहो। तभी सेओल भड़क जाता ऐसे कैसे शांत रहूं। डॉक्टर परेशान होकर उसे दवाई देता है और बोलता है एक टाइम पे एक लेना और खुद को शांत करने के लिए ऐसा करो कि वो नकली है मैं असली हूँ। सेओल भी करता है। फिर सेओल ट्रैफिक में रहता है, देखता है कि वही कार के पास है, तो जल्दी से दवा खा के बोलता है वो नकली है मैं असली हूँ। फिर देखता है तो गायब हो गया है। फिर पेट्रोल पंप पे जब अपने कार में बैठने जाता है, देखता है कि वो पहले से बैठा है। फिर सेओल जल्दी से दवा निकाल के खाता है। वो बोलता रहता है कि मत खाओ। सेओल बोलता है कि मैं असली हूँ वो नकली है। और फिर देखता है कि फिर वो गायब हो गया है। फिर घर पे सोने जाता है, वो पीछे से आके हाई बोलता है। सेओल डर के जल्दी से दवा खा के बोलता है कि वो नकली है मैं असली हूँ, और आंख खोल के देखता है कि वो सामने आ गया है और बोलता है ऐसे तो मर जाओगे। सेओल उसे देख के चिल्लाता है और भागने ही जाता है। हेलमेट वाला उसे पकड़ के सारी दवाई उसके मुंह में डाल देता है और बोलता है एक साथ खा के मर जाओ। सेओल उठ के उसे पूछता है कि तुम्हारा नाम क्या है? वो शर्मा के बोलता मेरा के। सेओल बोलता गे, वो बोलता के एच आई जे के। सेओल बोलता के, ये कैसा नाम है, और सो जाता है। सुबह हेगम आके उसका घर ठोकती है बट वो खोलता नहीं है, तो अपना बर्थडे डाल के देखती है तो खुल जाता है। अंदर जाके देखती है कि सो रहा है तो उसे एक चमाट मारती है। वो उठ के केक को ढूंढने लगता है। फिर उससे पूछता है तुम अंदर कैसे आई? वो बोलती है मेरा बर्थडे क्यों रखे हो? सेवल बोलता मेरा घर है मैं कुछ भी रखूं। हेगम उससे पूछती है कमिश्नर बहुत शांत है, मतलब तुम्हें नेकलेस मिल गया है ना?
फिर सेओल उसे वीडियो दिखाता है। वो देख के हिगम बोलती है कि मतलब मिनसू मरने से पहले दोयुगन के पीछे था। सेओल बोलता है मेरी टीम देख रही है इसलिए तुम शांत रहो, बट वो उसे बॉटल से डराती है। सेओल बोलता है ठीक है ना, साथ में मिलकर सॉल्व करते। वहाँ गाड़ी का लीडर अपने गैंग के साथ छुपा होता है। तभी उसका आदमी आके बोलता है कि सेम बाइक और हेलमेट वाले को ढूंढ रहे, जल्दी ही मिल जाएगा हमें चोरी वाला सामान। सेओल वो लोग के अड्डे पे जाता है। वो देख के उसे याद आता है कि वही सबसे लड़ रहा था। फिर जेसन आके बताता है कि उसके गैंग का लीडर मिस्टर मा नहीं मिल रहा है कहीं। सेओल देखता है कि उधर कुछ भी नहीं रहता है सामान। फिर जेसन को बोलता है कैसे भी ढूंढना होगा, उसे पकड़ के ही डिटेक्टिव डो और डोयुगन को पकड़ सकते हैं। वहाँ डिटेक्टिव डो किंग के पास जाता है। तभी सेओल आ जाता है और बोलता है जिस नजरिए से देख रहे हो पछतावा हो रहा है क्या? अभी भी टाइम है, सरेंडर कर लो, नहीं तो मर्डर के इल्जाम में जेल चले जाओगे। ऐसा ही हो रहा है ना, मर्डर कोई और कर रहा है और सफाई कोई और कर रहा है। डिटेक्टिव डो बोलता है कि सब सही बोल रहे हैं, तुम थोड़ा पगला गए हो। सेओल बोलता है क्या नाम था उसका जिसने यूना की बॉडी ठिकाने लगाया था? मिस्टर मा। वो गुस्सा होके चला जाता है। सेओल घर आके देखता है कि उसका भाई केक लेके सरप्राइज दे रहा है। सेओल बोलता है कि तुम्हारा बर्थडे है, मेरा नहीं। देओल बोलता है कि जिस दिन मेरा बर्थडे उस दिन तुम्हारा भी बर्थडे। फिर सेओल फ्रेश होके केक को देखता है तो उसे बचपन याद आता है कि वो असली बेटा नहीं है, तभी उसको फैमिली में ले लिए और एक फैमिली जैसा रह रहे हैं। वहाँ ड्रग लीडर अपने असिस्टेंट से दोयुगन के बारे में पूछती है। वो बोलता है कि हमारा ड्रग ले लिया है और मुसीबत में भी है अभी। फिर बताता है कि हमारी जगह से फिर से ड्रग चोरी हुआ है। फिर अगली सुबह सेओल तैयार होता रहता है, तभी डोयल आके उसे रोबोट देता है। सेओल पूछता है ये क्या है? डोयल बोलता है तुम ही तो रात में इतना मैसेज करके बोले थे कि अगर नहीं लाऊंगा तो मारोगे मुझे। सोहेल मैसेज देखता है, वो समझ जाता है कि ये खे का काम है। फिर डोयल पूछता है बाकी चीज़ का क्या करेंगे जिसमें मॉम का नेकलेस था। सोहेल बोलता है किधर है बताओ। फिर दोयल अपने स्टोर पे जाके उसे सिंदूक दिखाता है। फिर सोहेल को याद आता है कि उसने ही सबको मारने के बाद सिंदूक लेके आया था। सोहेल जेसन को कॉल करके बोलता है कि ब्लैक मार्केट का लिस्ट निकालो। दोयल बोलता है आज के ज़माने में ब्लैक मार्केट कौन जाता है। फिर वो सारी ज्वेलरी की फ़ोटो खींच के ब्लैक मार्केट के वेबसाइट पर डालता है और बोलता है बस देखते जाओ। तभी सेओल को कॉल आता है प्रोसेक्टर ऑफिस से। वो प्रोसेक्टर ऑफिस जाता है, वहाँ वो सेओल की पूरी कुंडली देखता है और बोलता है किस किस से रिश्वत लिए हो सब देखना पड़ेगा। वहाँ ड्रग लीडर जाके देवगन से मिलती है। वो उसे एक लिफाफा देता है और बोलता है कि इसको मार दो बट अच्छे से। वो बोलती है कि अगर इसे मरवाना है तो हम लोग को डिलीवरी कंपनी देना होगा। दुयुगन बोलता डिलीवरी कंपनी अब क्या खुले में ड्रग बेचोगे? वो बोलती तो क्या नहीं बेच सकती। फिर वो चला जाता। वहाँ वो लोग देखते हैं कि काले बाजार पे वो लोग का सामान है तो वो लोग को देओल का दुकान का नाम भी मिल जाता है। यहाँ सिविल को जेसन कॉल पे बताता है कि पिछले पाँच साल का प्रोसेक्टर वाले छानबीन कर रहे हैं कि पैसा कहाँ गया और कहाँ से आया। तभी दोयल का कॉल आता है। वो उल्टा लटक के बोलता रहता है कि सोयल मुझे बाके बचाओ, ये लोग को बताओ कि वो सब तुमने लाए थे।
ये सुन के सोयल भागता है। ये लोग देवल को लटका छोड़ के खाने जाते हैं। देवल चिल्लाता रहता है कि वॉशरूम तो जाने दो। फिर सोयल छुपके से वो लोग का अड्डा देखता है। जेसन को कॉल करके बोलता है कि जल्दी आओ। ये देख लेता है कि कोई है उधर। सेवल उसे बोलता ही रहता है कि सपोर्ट टीम को लेके जल्दी आओ। ये देख के बोलता है तुम वही पुलिस वाले हो ना, और सबको चिल्ला के बुलाता है। सब लोग उसके कार का कांच तोड़ते रहते हैं। सेवल भागते भागते सुपरमार्केट में घुस जाता है। ये लोग भी उसका पीछा करते करते सुपरमार्केट जाते हैं। सेवल सबसे छुप के बैठा होता है और बोलता रहता है के बाहर आओ, कम ऑन बाहर आओ, यही टाइम है तुम्हारा। फिर हिम्मत करके एक का सिर फोड़ता है तो एक का टकले पे बजाता है। फिर वो लोग के ऊपर पूरा गिरा देता है। ये बोलता रहता है चीटिंग है ये तो। फिर सेवल को दो हट्टे कट्टे मिलते हैं, वो लोग उसे मार के उस पर भी गिरा देते हैं। फिर सेवल आंख खोल के देखता है कि के मस्त चिप्स खा रहा होता है। सेवल बोलता है अगर तुम आने ही वाले थे तो पहले आते ना, इतना मार खिलवाने के बाद क्यों आए? वो बोलता है छी मेरे बिना लड़ भी नहीं सकते। सेवल बोलता है इसको पकड़ो, दो युगन को पकड़ना है तो। वो स्माइल देता है, बोलता ठीक है। गैंग लीडर का बॉस आके पूछता रहता, तभी के एक लात मार के उठता है। फिर सबकी धुलाई करता है। फिर उसे भी दो हट्टे कट्टे मिलते हैं तो वो लोग को मार नहीं पाता, इसलिए रस्सी निकाल के दो, दोनों को मार मार के लपेटता है उसमें। तभी पीछे से ये आके चाकू से हमला करता है। के चाकू को पकड़ा रहता है, तभी हेगन आके एक लात मारती है उसे और वो लोग के बॉस को हथकड़ी लगाती है। फिर सोयल से पूछती है ठीक हो ना? वो बोलता क्या? फिर हाथ देख के बोलता ओ। हेगम उसके जख्म पे पट्टी लगाती है। पीछे से के उसे देखता है और बोलता है यही है क्या? फिर मिस्टर मे को पुलिस स्टेशन ले जाते हैं। हेगम पूछती कि दोयल किधर है, तो सोयल को याद आता है। फिर वो लोग उसके पास जाते हैं, सोयल उसे नीचे उतारता है। हेगम बोलती है पानी कहाँ से आ रहा है? दोयल बोलता है पसीना है। सोयल स्मेल करके देखता है और बोलता है पगला गए हो क्या? वो बोलता क्या कर सकता था। वहाँ हॉस्पिटल में किंगडे को होश आता रहता है। यहाँ सोयल उस मिस्टर मैन से पूछताछ करता है कि इतने सारे इल्ज़ाम हैं, बट उसको बोलता है कि बस इतना बताओ कि यूना की लाश लेके कौन आया था तुम्हारे पास। पहले तो बहुत घुमाता रहता है। फिर सोयल बोलता है अगर नहीं बताओगे तो मर्डर के इल्ज़ाम में अंदर कर दूंगा। फिर वो बताता है। सोयल जेसन के साथ भाग के जाता है डिटेक्टिव डो के घर। वहाँ डिटेक्टिव डो पैकिंग करके जाता ही रहता है, तभी देखता है कि ड्रग की लीडर आई है, क्योंकि दोयुगन ने उसे डिटेक्टिव डो की फोटो दिया था मारने के लिए। उसका असिस्टेंट उसको गला दबा देता है। जब ये लोग आके देखते हैं कि वो पहले से मरा होता है, तभी जेसन को कॉल आता है कि वो बोलता है जल्दी से ऑफिस जाना होगा। वहाँ ऑफिस में सब लोग उसका फाइल सब लेते रहते हैं। सोयल को उसकी मॉम का कॉल आता है, वो भी बताती है कि कुछ लोग आके पूरा उनका स्टोर बर्बाद करके चले गए हैं। फिर उसकी मॉम पूछती है दोयुल किधर है, सुबह से उसका फोन नहीं लग रहा है। फिर पूछती सब ठीक है ना? सोयल को टेंशन रहता है कि क्या चल रहा है ये सब। तभी उसे कॉल आता है दोयुगन का। वो वहां जाके देखता है कि दोयुगन आयाशी कर रहा है। सोयल उसे माफ़ी मांगता रहता है कि गलती हो गई है, माफ़ कर दो, आप मुझे मार भी सकते हो। वो बोलता है मैं गुंडा हूँ क्या मैं? सोयल उसे नेकलेस देता है और बोलता है यही है सबूत, बस मैं अपनी जगह भूल गया था, माफ़ कर दो। वो बोलता है सब गलती करते हैं, फिर दूसरी जगह काम करना होगा, बड़ी बड़ी कंपनी चलेगी ना।
सेओल बोलता है मतलब पुलिस छोड़ दूं? वो गुस्से में बॉटल तोड़ता है और बोलता है तो क्या रहना है, क्या सोच रहे हो? सेओल बोलता है नहीं नहीं बड़ी कंपनी सही है। फिर बोलता है मेरे पास भी कुछ है और यूना का वीडियो मैसेज प्ले करता है। दो येगन बोलता रहता है ये तुम रख लो तुम्हारा रिटायरमेंट गिफ्ट। सोहेल बच्ची का सोच के गुस्सा करता रहता है। जब मुंह धोता है तभी उसे कॉल आता है। सोहेल पूछता कौन? वो बोलता मैं किंगटे। सोहेल पूरा शॉक हो जाता है एंड यही एपिसोड खत्म हो जाता है।
नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.